Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, APL Apollo pipes की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और गाइस, कंपनी की ओर से 5.5 रुपीज पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस, पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें, करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है 4784.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4192.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4449 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 4563 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3973.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4179.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो एक्सपेंस इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा हुआ। और ये एक्सपेंस का इंक्रीज हुआ इन्वेंट्रीज, जो कि 219.9 करोड़ का चार्ज किया और पहले ऐड हुआ था, देख सकते हैं 325 करोड़ का पिछले क्वार्टर में ऐड था और मार्च 23 क्वार्टर में 274 करोड़ का ऐड था, जिसके कारण प्रॉफिट में इंपैक्ट पड़ा गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 221 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में वो 218.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 269 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 170.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 165.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 201.8 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 6.14 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज है, क्योंकि देखिए इनकम तो अच्छी ग्रोथ रहा है, बट इन्वेंट्रीज में बस चार्ज करने के कारण guys profit year on year में डाउन देखने को मिला है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 18,193.6 करोड़ का और 23 में 16,213 करोड़ का, जो कि इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 17,215.9 करोड़ का और 23 में 15,349.8 करोड़ का। एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 877.7 करोड़ का और 23 में 863.3 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है। और नेट प्रॉफिट 732.4 करोड़ का, 23 में 641.8 करोड़ का इंक्रीज किया है इस बार का। और ईपीएस है 26.4 रुपीज़ का, 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का कंसोलिडेटेड तो यहाँ पे एवरेज पेश किया, क्योंकि ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल रही है। अगर हम स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 3353.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3156.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3696.7 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 3279 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3017.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3492.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, ईयर ऑन ईयर की भी एक्सपेंसेस में डाउन है इनकम के according. Guys, operating profit 72.74.5 crore का, पिछले क्वार्टर में 138.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 203.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है।
नेट प्रॉफिट 57.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 102.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 151.8 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। ईपीएस 2.07 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में फॉल होती हुई नजर आ रही है। तो गाइस देखिए कंसोलिडेटेड में ईयर ऑन ईयर की इनकम में इंक्रीज था बट प्रॉफिट डाउन था, लेकिन स्टैंडअलोन में ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट में डाउन है। तो गाइस कह सकते हैं कंपनी का जो रिजल्ट आया ओवरऑल एवरेज पेश किया। और शेयर की बात करें 1535.45 रुपीज पे क्लोज किया था कल के दिन और 0.8% का फॉल देखने को मिला था। वन वीक में 3% का लॉस मिल चुका है, वन मंथ में 2% का लॉस है और थ्री मंथ में 14% का प्रॉफिट है और सेवन सिक्स मंथ्स में 7.2% का लॉस है। तो गाइस कंपनी का शेयर अगर देखा जाए तो एक सपोर्ट लिया था और अभी लेता हुआ देखने को मिला। जिस तक रिजल्ट पेश किया गया तब चांसेस कि कंपनी में और ज़्यादा सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि कंपनी का शेयर जो है ऑलरेडी अभी देखा जाए तो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया, तो ये जो इसमें निगेटिव में इंपैक्ट कर सकता है। इसलिए अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो आप इसमें थोड़ा वेट कर सकते हैं। सपोर्ट लेता हुआ भी देखने को मिला है 1460 के आसपास जब इसके शेयर प्राइस आएंगे तब आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। और गाइज तब तक वेट कर लीजिए। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।